नमस्कार छात्रों, मैं aartee yadav. आज हम विषय hindi में व्याकरण का अध्ययन करेंगे।
तो बच्चों, आज हम व्याकरण में ling देखेंगे। ling का शाब्दिक अर्थ होता है स्त्री पुरुष सूचक चिन्ह। hindi भाषा में ling भेद केवल स्त्रीलिंग अथवा पुल्लिंग के आधार पर कर लेना संभव नहीं है, क्योंकि hindi भाषा में कई ऐसे प्राणी अथवा अप्राणीवाचक शब्द हैं जो नित्य पुल्लिंग या नित्य स्त्रीलिंग रहते हैं। कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों माने जाते हैं। अतः hindi भाषा में ling का निर्धारण शब्द के अर्थ और रूप के आधार पर किया जाता है। कई बार ling का निर्धारण व्यवहार के आधार पर भी किया जाता है, अर्थात जिस शब्द का प्रयोग परंपरा से स्त्रीलिंग के रूप में किया जा रहा है तो वह स्त्रीलिंग, और जिसका प्रयोग पुल्लिंग के रूप में किया जा रहा है तो वह पुल्लिंग है। ऐसे कई अप्राणीवाचक संज्ञाओं के साथ होता है। चलिए बच्चों, अब हम ling के विषय में विस्तार से जानेंगे। कुछ शब्द हमेशा स्त्रीलिंग में ही प्रयुक्त होते हैं, जैसे लोमड़ी, गिलहरी, मक्खी, मछली, छिपकली, कोयल आदि। और कुछ शब्द हमेशा पुल्लिंग में ही प्रयुक्त होते हैं, जैसे मच्छर, गीदड़, भेड़िया, कौवा, खरगोश आदि। हम अपनी रोजमर्रा की ज़िंदगी में कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं जो उचित तो होते हैं, परंतु जब भाषा की दृष्टि से देखा जाता है या उनका ling परिवर्तन किया जाता है तब हम सोच में डूब जाते हैं कि आखिर मच्छर का ling परिवर्तन कैसे हो सकता है या लोमड़ी का ling परिवर्तन कैसे बताया जा सकता है। उसी परेशानी से बचने के लिए hindi भाषा में कुछ नियम बने हैं, जिनके आधार पर हम ऐसे शब्दों का भी ling भेद या ling परिवर्तन आसानी से कर सकते हैं। जैसे स्त्रीलिंग शब्दों का ling बदलते समय उनके पहले नर शब्द अथवा पुल्लिंग शब्दों का ling बदलते समय उनके पहले मादा शब्द लिखना आवश्यक होता है। जैसे मैंने आपको कहा मच्छर, तो यह पुल्लिंग शब्द है, उसको जब स्त्रीलिंग में परिवर्तन करते हैं तब हम वहाँ पर लिखते हैं मादा मच्छर। उसी तरह लोमड़ी, यह स्त्रीलिंग शब्द है, लेकिन जब हम उसका पुल्लिंग शब्द परिवर्तित करते हैं तब नर लोमड़ी इस प्रकार लिखते हैं।
इस तरह संसार के सभी प्राणियों को हम पुरुष जाति अर्थात पुल्लिंग और स्त्री जाति अर्थात स्त्रीलिंग में बांट सकते हैं। तो बच्चों, हम अब लिंग की परिभाषा देखेंगे। शब्द के जिस रूप से स्त्री अथवा पुरुष जाति की पहचान हो उसे लिंग कहते हैं। कहने का अर्थ बच्चों, जिस पद से अर्थात जिस शब्द से पुरुष जाति या स्त्री जाति का बोध हो या ज्ञान हो उसे ही लिंग कहते हैं। चलो बच्चों, हम कुछ उदाहरण के द्वारा इसे समझेंगे। मैंने आपको दो चित्र दिए हैं, लड़का और लड़की। लड़का जो पुरुष जाति का सूचक है और लड़की जो स्त्री जाति की सूचक है। और इन शब्दों के द्वारा ही हमें लिंग की पहचान हो रही है। बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। इसी तरह पक्षियों में भी देखेंगे। मैंने आपको दो चित्र दिए हैं। पहला चित्र मोरनी और दूसरा चित्र मोर का है। मोरनी जो स्त्री जाति का सूचक शब्द है और मोर पुरुष जाति का सूचक शब्द है। और इन चित्रों के द्वारा, इन शब्दों के द्वारा हम आसानी से लिंग की पहचान कर सकते हैं। इसी तरह मैंने आपको प्राणियों के चित्र भी दिए। पहला चित्र मैंने आपको गाय का दिया और दूसरा बैल का, यानी गाय स्त्री शब्द और बैल पुल्लिंग शब्द। और इस तरह हम लिंग की पहचान कर सकते हैं। इस तरह hindi में लिंग के दो भेद होते हैं, अर्थात दो प्रकार, पुल्लिंग अर्थात पुरुष जाति और स्त्रीलिंग अर्थात स्त्री जाति।
चलो बच्चों, अब हम पुल्लिंग की परिभाषा देखेंगे। जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध हो उन्हें पुल्लिंग शब्द कहते हैं। कहने का अर्थ हुआ जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है अर्थात जिस शब्द से पुरुष जाति का पता चलता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। इसी तरह पुल्लिंग के कुछ उदाहरण हम यहाँ पर देखेंगे। जैसे पहला, अध्यापक जी पढ़ा रहे हैं। दूसरा, शेर जंगल में है। और तीसरा, पिताजी चले गए। चौथा, बालक चल रहा है। तो यहाँ पर मैंने चार उदाहरण आपको दिए। इसमें मैंने आपको जो शब्द अलग रंगों का दिया हुआ है, अलग रंग का मैंने क्या-क्या शब्द दिया है आपको, अध्यापक जी, शेर, पिताजी और बालक। और इन शब्दों के द्वारा पुरुष जाति का बोध हो रहा है। कहने का अर्थ हुआ कि दिए गए जो शब्द हैं अध्यापक जी, शेर, पिताजी और बालक पुरुष जाति का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये शब्द पुल्लिंग है।
चलो बच्चों, अब हम स्त्रीलिंग की परिभाषा देखेंगे। जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध हो उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। अर्थात जिस शब्द से स्त्री जाति का पता चले, यानी स्त्री जाति का ज्ञान मिले, उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे। लड़की ने खाना खाया। दूसरा, शेरनी सो रही है। तीसरा, अध्यापिका पढ़ाती है। चौथा, मछली तैरती है। दिए गए शब्द लड़की, शेरनी, अध्यापिका और मछली स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये शब्द स्त्रीलिंग है। कहने का अर्थ हुआ बच्चों, जो मैंने अलग रंगों में आपको दिया है, जैसे लड़की है, शेरनी, अध्यापिका, मछली, इन शब्दों के द्वारा स्त्री जाति का बोध हो रहा है, यानी स्त्रीलिंग का बोध हो रहा है, स्त्रीलिंग का पता चल रहा है, इसलिए ये शब्द स्त्रीलिंग है। नीचे कुछ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों की सूची दी है, इन शब्दों का अभ्यास करेंगे। जैसे सुत, सुता, छात्र, छात्रा, माली, मालिन, पुत्र, पुत्री, चूहा, चूहिया, बूढ़ा, बुढ़िया, मोर, मोरनी। आगे देखेंगे पति, पत्नी, नौकर, नौकरानी, सेठ, सेठानी, लुहार, लुहारिन, सेवक, सेविका, लेखक, लेखिका। छात्रों, अब हम स्वाध्याय पर चलेंगे और स्वाध्याय के द्वारा ही लिंग के कुछ प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न क्रमांक एक, निम्नलिखित शब्दों से पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द अलग कीजिए। मैंने यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए हैं, जैसे चोर, नौकरानी, साथी, बुढ़िया, सियार, बछिया, युवक, बेगम, अध्यापिका, रानी, ससुर, पोती। तो इन शब्दों को आपको छांटना है। पुल्लिंग शब्दों की अलग सूची बनानी है और स्त्रीलिंग शब्दों की अलग सूची बनानी है। जैसे चोर पुल्लिंग शब्द, नौकरानी स्त्रीलिंग शब्द, साथी पुल्लिंग शब्द, बुढ़िया, बुढ़िया क्या है? स्त्रीलिंग शब्द, सियार पुल्लिंग शब्द, बछिया, बछिया क्या है? स्त्रीलिंग शब्द, युवक पुल्लिंग शब्द, बेगम स्त्रीलिंग, अध्यापिका स्त्रीलिंग, रानी स्त्रीलिंग, ससुर पुल्लिंग, पोती स्त्रीलिंग शब्द। इस तरह आपको शब्दों की अलग सूची तैयार करनी है।
प्रश्न क्रमांक दो, निम्नलिखित शब्दों के स्त्रीलिंग रूप लिखिए। पहला पुरुष, दूसरा भाई, तीसरा सिंह, चौथा मोर, पांचवा पिता, छठा छात्र, सातवां मेढक, आठवां बूढ़ा, नौवां बैल और दसवां क्या है? बंदर। चलो बच्चों, अब हम इसका उत्तर भी देखेंगे। पुरुष का क्या होगा स्त्रीलिंग? स्त्री। भाई का बहन, सिंह का सिंहनी और मोर का मोरनी, पिता का माता, छात्र का छात्रा, मेढक का मेढकी, बूढ़ा का बूढ़ी, बैल का गाय, बंदर का बंदरिया। तो इस तरह हमको परिवर्तन करके लिखना है। प्रश्न क्रमांक तीन, निम्नलिखित शब्दों के पुल्लिंग रूप लिखिए। पहला बेटी, दूसरा चिड़िया, तीसरा श्रीमती, चौथा चींटी, पांचवा पत्नी, छठा अध्यापिका, सातवां पुत्री, आठवां गायिका, नौवां बुआ और दसवां महिला। तो इसको हमको क्या करना है? पुल्लिंग शब्द लिखना है। तो पहला क्या है? बेटी, बेटी का बेटा। दूसरा चिड़िया, चिड़िया का पुल्लिंग शब्द क्या होगा? चिड़ा। श्रीमती श्रीमान, चींटी चीटा, पत्नी का पति, अध्यापिका अध्यापक, पुत्री पुत्र, गायिका का गायक, बुआ का फूफा और अंतिम हमारा क्या शब्द है? महिला। तो महिला का क्या होगा बच्चों? पुरुष।
प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों का लिंग परिवर्तन कर पूरा वाक्य फिर से लिखिए। नंबर एक, शेर जंगल में रहता है। तो इसमें हमें क्या करना है बच्चों? जो रेखांकित है यानी शेर जो है वो रेखांकित शब्द है, तो उसका हमें क्या करना है? लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखना है। तो कैसे बनेगा? शेर की जगह पर शेरनी जंगल में रहती है, इस तरह लिखेंगे। नंबर दो, सभी छात्र संकल्प लेंगे। सभी छात्र संकल्प लेंगे, यहाँ पर हम क्या परिवर्तित करेंगे? छात्र। तो कैसे लिखेंगे? सभी छात्राएं संकल्प लेंगी, इस तरह लिखेंगे। नंबर तीन, चूहिया जाल कुतरती है। यहाँ पर अंडरलाइन कौन सा शब्द है? चूहिया। तो वहाँ पर क्या आएगा? चूहा जाल कुतरता है। नंबर चार, मैं चुपचाप सोता रहा। यहाँ पर जो है अंडरलाइन सोता, तो कैसे बनेगा इसका वाक्य? मैं चुपचाप सोती रही, इस तरह करेंगे। चलो अब हम आगे चलते हैं।
बच्चों, चार प्रश्न मैंने आपको परिवर्तित करके बताए, ध्यान देना। अब हम प्रश्न क्रमांक पांचवें पर चलते हैं। जिस तरह हमारा लिंग होता है उसी तरह हमारी क्रिया भी परिवर्तित हो जाती है। यह तुमने आगे चार प्रश्नों में देखा। उसी तरह अब ये जो बाकी के प्रश्न हैं उसमें भी हम देखेंगे कि जिस तरह हमारी क्रिया होगी उसी तरह का, जिस तरह हमारा लिंग होगा उसी तरह की हमारी क्रिया होगी, यानी उसी तरह क्रिया परिवर्तित हो जाएगी। तो यहाँ पर हम ध्यान देंगे, ज़रा ध्यान से देखना। गायक की आवाज़ मीठी है, गायक की आवाज़ मीठी है, तो वहाँ पे हमने लगाया गायक की जगह पर गायक, क्योंकि रेखांकित शब्द है और हमें रेखांकित शब्द को परिवर्तित करना है, तो गायक की जगह पर हमने क्या लिखा? गायिका। क्या लिखा बच्चों? गायिका की आवाज़ मीठी है। उसी तरह अब हम प्रश्न क्रमांक छः पर चलते हैं। बंदर आ रहा है, ध्यान देना बच्चों, बंदर आ रहा है। तो अब हम बंदर के जगह पर स्त्रीलिंग वाला शब्द लिखेंगे, क्योंकि बंदर हमारा रेखांकित शब्द है, उसको हमें परिवर्तित करना है। तो वहाँ पर हम लिखेंगे स्त्रीलिंग वाला शब्द क्या आएगा? बंदरिया आ रही है। देखो ध्यान देना बच्चों, जैसा लिंग वैसी क्रिया परिवर्तित हो गई, बंदरिया आ रही है। नंबर सात, वह अच्छी खिलाड़ी है, वह अच्छी खिलाड़ी है। तो अब यहाँ पर हमें क्या परिवर्तित करना है? अच्छी को क्या परिवर्तित करना है बच्चों? अच्छी को हमें परिवर्तित करना है। तो हमारा वाक्य कैसा होगा? वह अच्छा खिलाड़ी है। कैसा होगा? वह अच्छा खिलाड़ी है। नंबर आठ, मैं एक नन्ही सी लुटिया हूँ। ध्यान देना, लुटिया, मैं एक नन्ही सी लुटिया हूँ। अब लुटिया का स्त्रीलिंग क्या होगा बच्चों? लोटा। क्या होगा बच्चों? लोटा। आपको पता है लोटा किसे कहते हैं? जो जिसमें हम पानी भरते हैं, जो ग्लास से बड़ा होता है लोटा, उसे क्या कहते हैं? लोटा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे? मैं एक नन्ही सी लुटिया हूँ को परिवर्तित करेंगे लुटिया को, तो वहाँ पर आएगा लोटा। तो वाक्य कैसे बनेगा? मैं एक नन्हा सा लोटा हूँ, इस तरह लिखेंगे। नंबर नौ, बेटी पढ़ लिख कर घर लौट आई। यहाँ पर रेखांकित शब्द क्या है? बेटी। अब हमें क्या परिवर्तित करना है? बेटी शब्द को परिवर्तित करना है। तो हमारा वाक्य कैसा बनेगा? बेटी की जगह पर परिवर्तित करो। बेटी की जगह पर क्या आएगा? पुल्लिंग शब्द बेटा। क्या आएगा बच्चों? बेटा। तो हम हमारा वाक्य किस तरह तैयार होगा? बेटा पढ़ लिख कर घर लौट आया। क्या बनेगा बच्चों? बेटा पढ़ लिख कर घर लौट आया। अब हमारा अंतिम प्रश्न, कौन सा प्रश्न? लास्ट।
मैं तेजी से बड़ी होने लगी। मैं तेजी से बड़ी होने लगी। यहाँ पे रेखांकित शब्द क्या है? बड़ी। क्या है शब्द? बड़ी। अब हमें कौन सा शब्द परिवर्तित करना है? बड़ी को परिवर्तित करना है। तो हमारा उत्तर किस तरह बनेगा? मैं तेजी से बड़ा होने लगा। देखो क्रिया भी बदल गई। मैं तेजी से बड़ा होने लगा। तो इस तरह कभी-कभी लिंग के साथ हमारी क्रियाएं परिवर्तित हो जाती हैं, अक्सर परिवर्तित होती हैं। तो इस तरह हमें अभ्यास करना है और इसे अपनी कॉपी में लिखना है। इस तरह हमारा प्रश्न क्रमांक पूरा हुआ। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच पर। प्रश्न क्रमांक पाँच कुछ इस प्रकार है, जरा ध्यान देना। रेखांकित शब्दों के लिंग लिखिए, यानी जो शब्द मैंने आपको रेखांकित करके दिए हैं उन शब्दों का लिंग आपको पहचानना है कि वह कौन सा लिंग है, स्त्रीलिंग या पुल्लिंग। इस तरह पहचान कर आपको उसका उत्तर लिंग जो है, क्या कौन सा लिंग है वो लिखना है। नंबर एक, नीम के फलों को निबोरी कहते हैं। नीम के फलों को निबोरी कहते हैं। तो इसका उत्तर क्या आएगा? फलों को हम क्या बोलेंगे? हाँ बच्चों, फलों को हम बोलेंगे पुल्लिंग शब्द, यानी फल जो है वो पुल्लिंग है। अब हम प्रश्न क्रमांक दो पर चलते हैं। यह सरल कहानी किसकी है? यहाँ पे मैंने आपको अंडरलाइन शब्द क्या दिया, रेखांकित शब्द कहानी। तो कहानी कौन सा शब्द है? जरा सोचो, कहानी स्त्रीलिंग है। ठीक है ना बच्चों? अब हम आगे चलते हैं। हम सब स्वयं चक्री बनाएंगे। तो बच्चों इसमें मैंने आपको कौन सा रेखांकित शब्द दिया? चक्री दिया। क्या दिया? चक्री। तो चक्री कौन सा लिंग है? स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग? स्त्रीलिंग। वेरी गुड बच्चों। अब हम प्रश्न क्रमांक चार पर चलेंगे। कल परीक्षा का शुल्क भरना है। क्या है प्रश्न हमारा? कल परीक्षा का शुल्क भरना है। और हमारा शब्द क्या है? परीक्षा। तो परीक्षा क्या है बच्चों? स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग? हाँ बच्चों, स्त्रीलिंग। तो उसी तरह अब हम प्रश्न क्रमांक पाँच पर चलेंगे। छत को कत्थई रंग दो। छत को कत्थई रंग दो। इस प्रश्न में रेखांकित शब्द क्या है? छत। तो छत हमारा क्या है बच्चों? स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग? स्त्रीलिंग। उसी तरह अब निगाहें रखो लक्ष्य पर, कठिन नहीं फिर ये सफ़र। यहाँ पे हमारा रेखांकित शब्द क्या है? निगाहें। क्या है रेखांकित शब्द? निगाहें। तो यह निगाहें कौन सा शब्द है? स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग? जी हाँ बच्चों, निगाहें क्या है? स्त्रीलिंग। क्या है बच्चों? स्त्रीलिंग। इस तरह आपको लिखना है।
इस तरह हमने आज लिंग का अभ्यास किया और अब आपको स्वाध्याय अपनी कॉपी में लिखना है और इस तरह हमारा लिंग पूर्ण होता है। धन्यवाद।